Hello everyone, welcome to StudyIQ. My name is Shikha Puri and in this session we will discuss about very uh, important topic of a particular exam that is IBPS SO Law Officer. देखिए, मैंने आपको IBPS SO law officer की जो पिछली वीडियो बनाई थी उसमें एग्जाम पैटर्न के बारे में बताया था और मैंने आपको ये बताया था कि आखिरकार ये एग्जाम होता क्या है, मतलब ये एग्जाम जो है वो आपको कहाँ लेकर जाएगा। तो देखिए, IBPS SO law officer जब भी आप ये एग्जाम देते हैं, अगर आप ये एग्जाम क्वालिफाई कर देते हैं तो जो गवर्नमेंट बैंक्स होते हैं ना, उसमें आप एज अ लीगल ऑफिसर क्या होते हो, अपॉइंट होते हो। ठीक है, लॉ ऑफिसर का एग्जाम ही है तो legal officer, law officer as a आप अपॉइंट होते हो। मैंने सारी आपको हायरार्की बताई थी किस तरह से आप अपॉइंट होंगे और किस किस पोजीशन तक कितनी ग्रोथ है इस सब्जेक्ट, इस एग्जाम को लेके। और एक और पॉइंट ऑफ व्यू रहता है गाइज कि इस इन कुछ एग्जाम्स हैं, जैसे मैंने आईबीपीएस बताया है आपको, सेबी के बारे में बताया है, I will discuss about RBI also. RBI का भी जो एग्जाम होता है उसमें भी लॉ ऑफिसर अपॉइंट होते हैं। तो इन एग्जाम्स के बारे में बच्चों को पता नहीं होता। बच्चों को पर्टिकुलरली जब भी ग्रेजुएशन कंप्लीट होती है, मतलब लॉ डिग्री आपकी कंप्लीट होती है, you just know about things like judiciary आपको पता होता है, मोर ओवर मतलब इवन एपीओ बार एपीओ वगैरह एग्जाम्स के बारे में भी नहीं पता होता, लेकिन एपीओ का कुछ हद तक तब भी पता होता है एंड प्रैक्टिस पता होता है, बाकी पता होता है कि चलिए जो हमारे लॉ फर्म्स में जिस भी तरह से जॉब कर ली जाए, ये सब चीजें पता होती हैं, राइट। लेकिन इन एग्जाम्स के बारे में नहीं पता होता। और ये एग्जाम्स मैं सच में बता रही हूँ, अगर आप छह महीने सिक्स मंथ्स इन एग्जाम्स को डेडिकेटेड स्टडी करेंगे ना बिल्कुल अच्छे से, तो ये एग्जाम्स आप क्रैक कर सकते हो। ये इतने अच्छे एग्जाम्स होते हैं। तो आज इस एग्जाम के syllabus की बात करते हैं। मैंने आपके पीछे पिछली जो वीडियो थी आपके लिए जो बनाई थी उसमें मैंने आपको नोटिफ उसके बारे में बता दिया था किस तरह का एग्जाम का सिनेरियो रहता है, पैटर्न रहता है, ग्रोथ क्या रहती है। आज हम syllabus की बात करेंगे, राइट। जो अच्छा, इसकी नोटिफिकेशन वगैरह अगर आएगी ना तो I surely tell you कि इसकी नोटिफिकेशन आ गई है, आप इसके फॉर्म्स वगैरह भर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं syllabus के बारे में। तो syllabus अगर हम देखें प्री एग्जाम का, ठीक है, अब वही है, अब हर एग्जाम तीन तीन टुकड़ों में तो डिवाइड होता ही है, प्री होता है, Mains होता है एंड इंटरव्यू होता है। कुछ एग्जाम ऐसे होते हैं जिसमें एक ही प्री और Mains एक ही चीज होती है, मतलब ठीक है, दो नहीं होते, ठीक है। वो भी मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी कि ऐसा कौन सा एग्जाम है इवन लीगल ऑफिसर के लिए। चलिए तो प्री का syllabus देख लेते हैं। रीजनिंग में देखिए, रीजनिंग में जो नॉर्मल रीजनिंग के टॉपिक्स होते हैं, अगर आपने कभी भी बैंक के एग्जाम्स की तैयारी की होगी आपको इन टॉपिक्स के बारे में जरूर पता होगा। इवन रीजनिंग तो सेबी में भी आती है, तो रीजनिंग बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है इन एग्जाम्स की तैयारी करने के लिए। जैसे लॉजिकल रीजनिंग हो गया, alpha numeric series, ranking, data sufficiency, coded inequalities, sitting arrangement, puzzles, distance direction, syllogism, blood direction, input output, coding decoding. ये सारे के सारे जो कंसेप्ट है ना, आप एक बार इनको गो थ्रू हो जाइए। मतलब क्योंकि ऐसा है, हमने लॉ की होती है, लॉ ग्रेजुएट्स होते हैं, लॉ ग्रेजुएट्स का ना लॉजिकल रीजनिंग रीजनिंग में थोड़ा सा कच्चा रह जाता है हाथ, तो हर एक बच्चे का, अब ऐसा नहीं होता कि सिर्फ आपका ही इसमें कम पॉइंट ऑफ व्यू रह जाएगा, सबका ही इसमें कम होगा, ठीक है। तो अपने आपको प्री में आपको कुछ चीजें पक्की करनी है कि ये मेरी पक्की है। अब सबका ही अगर जो रीजनिंग में है हाथ थोड़ा कच्चा है ना, तो आपको इसको पक्का बना लीजिए, ये आपके लिए अच्छा हो जाएगा कि रीजनिंग मेरी अच्छी है, ठीक है। अब इंग्लिश की बात करें तो reading comprehension, cloze test, parajumbles, multiple meaning, vocabulary, sentence correction, paragraph completion, rearrangement of sentences, match columns, ये सब आता है। और मैं सच में आपको बताऊं कि इंग्लिश बहुत ईजी आती है, बहुत ही ज्यादा ईजी इंग्लिश आती है, कोई इसमें दिक्कत की बात ही नहीं होती, इतनी ईजी इंग्लिश आती है। उसके बाद जनरल अवेयरनेस की बात करें तो जनरल अवेयरनेस में यही रहता है कि आपके जो टॉपिक्स नॉर्मली देखे ही जाते हैं हमेशा, जैसे Current Affairs हो गए, बैंकिंग रिफॉर्म्स हो गई, रेगुलेटरी बॉडीज के बारे में आपको पता होना चाहिए, जैसे नाबार्ड हो गया, सेबी हो गया, आरबीआई हो गया, इंटरनेशनल बैंकिंग हो गया, बैंकिंग फाइनेंशियल। अब देखो एक चीज आप याद रखना हमेशा, व्हाट आप किस एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हो, एक banking exam के लिए तैयारी कर रहे हो तो आपको बैंक से रिलेटेड जानकारी पक्का होनी ही चाहिए। तो international banking, banking and financial terms, awards, books and authors, headquarters, important dates and themes, schemes, exercises, ये सब आपके पास होना ही चाहिए। ये हमारे जनरल अवेयरनेस में आ जाता है, ठीक है। अब हम अब हम बात करते हैं, ये तो हमारी ना प्री की हो गई, प्री का जो syllabus था वो मैंने आपको सारा का सारा बता दिया। अब हम बात करते हैं Mains के syllabus की बात में। अब Mains बेटा क्या होगा, Mains आपके एमसीक्यू आते हैं और Mains आती है प्रोफेशनल नॉलेज। अब ऐसा है कि जो IBPS SO है ना, वो अलग अलग स्ट्रीम्स के एग्जाम्स जो है वो नोटिफिकेशन देता है कि अलग अलग एग्जाम्स आ रहे हैं। अब वैसे लॉ के लिए भी होता है, IT officer भी इनको चाहिए होता है, एग्रीकल्चर ऑफिसर भी होता है, राजभाषा अधिकारी भी होता है। तो अलग अलग स्ट्रीम्स में प्री में अलग अलग सिनेरियो आता है। अब अगर हम IT officer की बात करें तो वहां पे जनरल अवेयरनेस नहीं आती, वहां पे क्वांट्स आता है, ठीक है। लेकिन वहीं अगर राजभाषा अधिकारी और लॉ की बात करें तो यहाँ पे प्री में जनरल अवेयरनेस आता है। अब हर एक स्ट्रीम की बात करें तो Mains तो क्या ही होगा, Mains सबकी प्रोफेशनल नॉलेज आएगी। अब हमारी प्रोफेशनल नॉलेज क्या है, लॉ, तो लॉ के रिगार्डिंग हमें आएगा और एमसीक्यूज ही आते हैं, ठीक है। यहाँ पर भी हमारे Mains में भी एमसीक्यूज आते हैं। अब अगर Mains का syllabus है ना तो उसको हम डिवाइड करेंगे, क्यों? क्योंकि आईबीपीएस में एक दिक्कत की बात है, यहाँ पर आपको कोई स्पेसिफिक या फिर टेंटेटिव कोई भी syllabus नहीं दिया कि ये syllabus प्रोवाइड कर दिया, जैसे सेबी में syllabus प्रोवाइड कर दिया गया कि भाई आएगा तो इनमें से आएगा, लेकिन वहीं अगर आईबीपीएस की बात करें तो IBPS syllabus प्रोवाइड नहीं करता, आपको सब्जेक्ट्स बताता ही नहीं है कि किस सब्जेक्ट में से क्या आएगा, राइट। क्या आएगा तो चलो कोई कौन कौन ही बताएगा, ऐसा बता दिया तो बस फिर बात ही सही हो गई, बट सब्जेक्ट्स नहीं बताता आईबीपीएस, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर क्या होता है, कई बार न्यू एक्ट्स इंट्रोड्यूस हो जाते हैं तो यहाँ पे एक्ट्स की जो तादाद है ना, जो रेशो, वो थोड़ी बढ़ जाती है। लेकिन मैं आपको बता दूंगी कि किस सब्जेक्ट्स में से ज्यादातर सिनेरियो रहता है कि किस तरह से जो है वो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अच्छा, लॉ की बात करें, अब देखिए यहाँ पे हम ना इसको कैटेगराइज करते हैं। जो एक्ट्स रिलेटेड टू बैंकिंग है उसमें से तो आना ही आना है भैया, आप बैंक एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो बैंकिंग से तो आएगा ही आएगा। तो acts related to banking, major acts आपके पास आएंगे, ठीक है। स्मॉल एक्ट्स बट स्कोरिंग, अब छोटे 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 एक्ट्स होते हैं, ठीक है, जैसे पार्टनरशिप हो गया, छोटा सा एक्ट है, सोगा हो गया, छोटा सा एक्ट है, लेकिन ये कौन से एक्ट्स है जो स्कोरिंग है, आप इसमें अच्छा स्कोर कर सकते हो। New acts introduce every year, नए नए एक्ट्स होते हैं जो हमेशा हर साल जो है इंट्रोड्यूस किए जाते हैं, ये एक्ट्स हैं, इसमें डिवाइड करके देखते हैं। अब बैंकिंग से रिलेटेड अगर हम एक्ट्स देखें तो डीआरटी एक्ट हो गया, ऑम्बड्समैन स्कीम हो गई, बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट हो गया, payment and settlement act, cooperative societies act, SARFAESI, RBI, IBC, bankers book evidence act and banking preservation record rules. ये सारे के सारे हमारे कौन से हो गए, बैंकिंग एक्ट्स हो गए। ये आपको ये आपको पता होने चाहिए, ठीक है। अब देखो ये जो एक्ट्स है ना, एक और बात मैं आईबीपीएस के बारे में आपको बता दूं कि आईबीपीएस बस बेयर एक्ट से पूछता है, इसके आगे पीछे ये कहीं भी नहीं जाएगा। तो अगर आपको ibps exam की तैयारी कर रहे हो, बस आपको बेयर एक्ट्स पढ़ने हैं, कोई केस लॉ नहीं, ऐसा नहीं कि आप केस लॉज में घुस जाओगे, ऐसा नहीं होता, ठीक है। कोई और की बुक बुक ऑथर ऐसी चीजें नहीं आती कि आपको ये पढ़ना पड़ेगा, किसी और बुक से पढ़ना पड़ेगा, ऐसा कुछ भी नहीं होता, राइट। तो हमारा आईबीपीएस सिर्फ और सिर्फ आई किसके बारे में बात करता है, बेयर एक्ट के बारे में पढ़ता है, सेक्शंस के बारे में बात करता है। यहाँ पे आपको मैंने बैंकिंग एक्ट्स बता दिए। अब हम बात करते हैं मेजर एक्ट्स की। देखो ये एक्ट्स जो मैं आपको बताने जा रही हूँ, ये एक्ट्स चाहे आप आईबीपीएस की तैयारी करो, सेबी की तैयारी करो, चाहे आप judiciary की तैयारी करें, चाहे आप एपीओ की तैयारी करें, चाहे इवन जब हम ग्रेजुएशन कर रहे होते हैं तब भी हमने इन एक्ट्स पे ज्यादा जोर दिया होता है, राइट। तो ये एक्ट्स तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, मेजर एक्ट्स हैं जिसमें से हमें पता है कि भाई इसमें आना ही है। आईपीसी से एक क्वेश्चन, एक दो क्वेश्चन तो आ ही जाएगा, एविडेंस से तीन चार क्वेश्चंस बन जाएंगे, इस तरह से क्वेश्चंस बन जाते हैं। देखो आईपीएस आईपीसी आ जाएगा, सीआरपीसी आता है, कॉन्ट्रैक्ट आ जाएगा, कॉन्स्टिट्यूशन आ जाएगा, कंपनीज एक्ट, कंपनीज एक्ट से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, अच्छे क्वेश्चन, अच्छे खासे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सीपीसी आ गया, टीपीए, एविडेंस एक्ट हो गया, SRA, limitation act, negotiable instrument act, partnership act. अब मैं आपको एक और बात बता दूं, कई बार ऐसा होता है ना, जैसे टीपीए से भी कहीं एक एक पॉइंट ऑफ व्यू ऐसा था, पॉइंट ऑफ व्यू नहीं, एक बार जो है एग्जाम ऐसा आया था जिसमें तीन चार क्वेश्चंस टीपीए से ही पूछ लिए गए थे।
तो आईबीपीएस ना ऐसे करता है, एकदम से किसी ना किसी सब्जेक्ट को पकड़ेगा और उसमें से चार पांच जो है वो क्वेश्चंस पूछ लेगा आपसे, राइट। अब बात करें हम स्मॉल एक्ट्स की, ये छोटे छोटे एक्ट्स हैं लेकिन ये आपको क्या दे देते हैं, स्कोर भाई आपका अच्छे से बना देते हैं, ठीक है। इसको कवर करने में आपको ज्यादा टाइम नहीं लगता, बेयर एक्ट आप ऐसे कवर कर लोगे इसका, लेकिन यही आपको आगे तक पहुंचा देते हैं, किक आपको एक दे देते हैं। और कई बार ऐसा होता है जैसे मैंने बताया कि इनमें से ना, इनमें से कोई ऐसा एक्ट निकल के आ जाएगा जिसमें से एक एक्ट में से पांच छह क्वेश्चन, सीधे पांच छह क्वेश्चन पूछ लेगा, ऐसा हो जाता है, ठीक है। तो और मैं आपको फिर से एक बार बता देती हूँ कि ये कोई एग्जैक्ट लिस्ट नहीं मैं आपको बता रही, ये हमने पुराने जो एग्जाम्स है उससे उसका सारा कैलकुलेट करके उनको एनालाइज करके आपको बताई हुई है लिस्ट कि उसमें से जिस तरह से क्वेश्चंस आए थे वो आपके सामने आ सकते हैं, राइट। अब देखिए सोगा आ सकता है, सोगा है, रजिस्ट्रेशन एक्ट है, आर्बिट्रेशन एक्ट है, पीएमएलए है, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट है, राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट है, स्टैम्प एक्ट है, ये सारे जो एक्ट्स हैं इनकी जो है वो ये आ सकते हैं, ठीक है। अब बात करें न्यू एक्ट्स की, कि हर साल ना ऐसा हमेशा आईबीपीएस करता है, हर साल कोई ना कोई एक्ट जो है वो इंट्रोड्यूस कर देता है। अब वो एक्ट का दिक्कत हो जाता है कि अब उसमें से ऐसा लगता है कि ये अब एक्ट कौन सा हो गया। अब मैं आपको एक और इसमें से थोड़ा सा पॉइंट ऑफ व्यू दे दूं, न्यू एक्ट्स जनरली आईबीपीएस वो इंट्रोड्यूस करता है जो न्यूज में होता है, जो बहुत ही ज्यादा न्यूज में होगा। इवन मान लो कई बार न्यू एक्ट ही बता दिया, कोई न्यू बिल्स बना दिया, न्यू रूल्स आ गए, उनमें से क्वेश्चंस जो हैं वो बन जाते हैं। तो अगर हम पिछले पेपर्स का एनालाइज करें तो जैसे फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट है, फेमा है हमारा, इंडियन सक्सेशन एक्ट है, रियल एस्टेट रेरा हमारा आ जाता है, इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी एक्ट आ जाता है, लोक अदालत आ जाता है। तो लोक अदालत ही टॉपिक है लीगल सर्विसेज अथॉरिटी एक्ट का। तो ये सारे जो एक्ट्स हैं वो नए नए इंट्रोड्यूस हुए हैं, हमेशा बार बार आ जाते हैं, नए नए एक्ट ऐसे इस तरह से आ जाते हैं, राइट। तो ये आज जो है हमने अपना जो syllabus था IBPS SO law officer का वो आपको मैंने बता दिया कि किस तरह से प्री में एग्जाम, प्री एग्जाम में हमारे जो है सिनेरियो आएगा, प्री एग्जाम में सब्जेक्ट्स आएंगे और लॉ के किस तरह से सब्जेक्ट्स आएंगे। फिर से I am telling you कि ये ऐसा नहीं है कि एग्जैक्ट लिस्ट मैंने आपको बता दिया है, ये पुराने जो है हमने एनालाइज किया है चीजों को, पुराने एग्जाम्स को एनालाइज किया है, उसके थ्रू ही ये चीज बनी है, राइट। तो गाइज आपको इस पेपर के बारे में पता चल गया होगा। अब मैंने देखिए इस पेपर का सब कुछ बता दिया, syllabus आपको मैंने बता दिया, जॉब प्रोफाइल बता दी थी, ग्रोथ बता दी थी, पैटर्न बता दिया था। तो अब लग जाओ काम पे, ठीक है। ऐसा नहीं करना कि बस आपको रिसर्च, देखो रिसर्च हम आपके लिए बैठे हैं, आपके लिए सारी रिसर्च लेकर आए हैं, तो अब आपको बस तैयारी करने बैठना है। तो आप अपनी तैयारी जोरों शोरों से करना स्टार्ट कर दीजिए और नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लॉ के बारे में बात करेंगे, नेक्स्ट जो अवेयरनेस है उसके बारे में बात करेंगे, किसी एग्जाम के बारे में बात करेंगे, आपके लिए वीडियो आ जाएगी, राइट। तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही गाइस, प्लीज अपना ध्यान रखिए, मेजरली अपनी हेल्थ का ध्यान रखिए। Thank you so much.